नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, पड़ोसी देश श्रीलंका से एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ आ रही है जो चीन के लिए बहुत ही बुरी है और भारत के लिए बहुत ही अच्छी है। आइए विस्तार से समझते हैं वो खबर है क्या। दरअसल दोस्तों, बात यह है कि चीन ने भारत श्रीलंका की सरकार से कुछ करार किया हुआ था कि चीन उनके देश में जाकर बिजली उत्पादन से रिलेटेड कुछ प्रोजेक्ट वो तैयार करेगा। वो दरअसल जो प्रोजेक्ट तैयार करने थे वो भारत की सीमा से करीब 50 से 60 किलोमीटर दूर पे आइलैंड पे प्रोजेक्ट तैयार कर देते। ये भारत के लिए बहुत ही चिंता वाली बात थी। भारत इसके लिए बहुत चिंतित था। भारत ने श्रीलंका को समझाया था कि ऐसा ना करें, चीन को ये प्रोजेक्ट ना दें, क्योंकि भारत को ये डर था कि चीन की सरकार भारत की निगरानी करेगी, वहाँ से भारत के लिए वो जासूसी कर सकते हैं, क्योंकि जब वो अभी उसका निर्माण करेंगे उस जगह पर, फिर बाद में वो ऑपरेशन जब स्टार्ट हो जाएगा तो कहीं ना कहीं वो चीनी लोग ही उसको ऑपरेट भी करेंगे, तो इससे भारत की निगरानी हो सकती थी, वहाँ से जासूसी की जा सकती थी। ये भारत के लिए एक चिंता का विषय था। तो अच्छा हुआ कि भारत श्रीलंका पिछले दो सालों से काफ़ी आर्थिक समस्याओं में फंस गया, बहुत ज़्यादा। वहाँ पे आर्थिक से संकट आया तो उसको कोई बचाने वाला नहीं दिखा सिवाय भारत के। भारत ने उसको बचाया, बचाया क्या, उसकी मदद करी पैसों से, उसको अरबों डॉलर का एड दी, दूसरे सामान दिए, काफ़ी उसको उधार माल बेचा, जिससे उसकी काफ़ी सहायता हुई। अब बात यह है कि जब भारत ने इतना ज़्यादा किया और श्रीलंका को भी समझ में आ गया है कि चीन सिर्फ उनका फ़ायदा उठा रहा था और उसने कुछ नहीं किया, और भारत ने कहीं ना कहीं उसकी मुसीबत में उसके साथ खड़ा हुआ, उनको सहायता प्रदान करी। तो इसका असर यह हुआ कि आज के टाइम पे श्रीलंका ने उनकी जो कंपनियां थी जिनके साथ करार हुआ था, चीन की कंपनियां, उनके सारे करार रद्द कर दिए हैं और उन्होंने ये जो भी प्रोजेक्ट थे इनको भारतीय कंपनियों को इन्होंने अलॉट कर दिए हैं। अब इस पे बहुत ही जल्दी ये प्रोजेक्ट का काम स्टार्ट हो जाएगा भारतीय कंपनियों के द्वारा, और इस पे चीन श्रीलंका को इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन भी उनका स्टार्ट हो जाएगा। श्रीलंका में इलेक्ट्रिसिटी की कमी इतनी ज़्यादा है कि आप इससे अंदाज़ा ये लगा लीजिए कि इनके जो क्रिकेट मैच वगैरह होते हैं उसमें भी इनके यहाँ लाइट चली जाती है। स्टेडियम में लाइव मैच चल रहा होता है और इनके यहाँ लाइट चली जाती है। इस तरह का समझ लीजिए इनके यहाँ की प्रॉब्लम है लाइट की। अब ये जो प्रोजेक्ट भारतीय कंपनी कंप्लीट करेगी तो इसमें भी भारत से भी फंड इनको दिया जाएगा, जिससे श्रीलंका की मदद होगी, वहाँ पे रोजगार भी आएगा, उनके लिए कहीं ना कहीं इलेक्ट्रिसिटी का भी काम उनके हो जाएगा। अच्छा, अभी ये पहली बार नहीं है, इससे पहले अभी पाँच जनवरी को श्रीलंका ने चीन की एक जासूसी जहाज़ आने के लिए रेडी थी, उसको भी श्रीलंका ने मना कर दिया कि इनका कोई भी जहाज़ यहाँ पर नहीं आएगा इनके समुद्री सीमा में, और कब तक के लिए, एक साल के लिए बैन लगा दिया है कि एक साल तक कोई भी चीन का जहाज़ यहाँ पे नहीं आएगा किसी भी काम से हो।
तो अभी जो श्रीलंका की सरकार है, कहीं ना कहीं ये भारत के फेवर में काम करने वाली सरकार है। इससे पहले जो सरकार थी महिंद्रा राजपक्षे की, वो सरकार एंटी इंडिया थी, वो चीन के सपोर्ट में काम कर रहे थे। उनको ये लालच था कि चीन उनको बहुत ही ज़्यादा फंड दे रहा है, बहुत ही उनके लिए विकास के काम होंगे उनके देश में। लेकिन चीन ने जो उनके साथ किया है, इनको डेट ट्रैप में फंसा लिया। पहले इनको खूब सारा कर्जा दिया और जब इनको, इनके पास खूब सारा कर्जा हो गया, अब ये वापस नहीं कर पाए, तब इनको समझ में आ गया कि क्या होना है। चीन ने इनसे इनका एक बंदरगाह बनाया था, उसको निन्यानवे साल के लिए लीज पर ले लिया। सोचिए, मतलब श्रीलंका की ज़मीन, श्रीलंका की सब कुछ, और उस पर कब्जा किसका है? चाइना का है। कितने सालों के लिए? निन्यानवे सालों के लिए, 99 ईयर के लिए उसके कब्जे पे है। सोचिए, 99 इतना बड़ा समय होता है कि वो समझ लीजिए उनके हाथ से चला ही गई वो चीज़। वो जो एयरपोर्ट, जो वो बंदरगाह बनाया हुआ है, उसको ये समझ लीजिए उसको कोई भी एक भी शिप नहीं आती है कि वहाँ पे वो खड़ी हो और जिससे इनको कुछ कमाई हो। श्रीलंका को कुछ भी कमाई नहीं होती है, जीता जागता वो टोटल इनका प्रोजेक्ट फ्लॉप हो गया। वो बिल्कुल भी मतलब किसी काम का वो प्रोजेक्ट नहीं है। उस पोर्ट का नाम है हम्बनटोटा। तो अभी ये जो प्रोजेक्ट भारत को मिला है, ऐसा ही और भी भारत को प्रोजेक्ट मिलने की उम्मीद है। उम्मीद करते हैं कि श्रीलंका आगे भी ऐसा रहेगा और भारत के साथ उसके रिश्ते बहुत ही अच्छे होंगे, जो कि आगे दोनों देशों को बढ़ने में मदद करेंगे। पड़ोसी एक ऐसा ही होना चाहिए जो एक दूसरे के लिए सपोर्ट करे। दोस्तों, इससे जुड़ी हुई कुछ और खबर आती है तो मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। धन्यवाद।
दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।